अक्सर हम पेरेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि formula milk को हम रूम टेम्परेचर पे कितनी देर तक रख सकते हैं, हम इसे फ्रिज में कितनी देर तक रख सकते हैं, formula milk को क्या फ्रीजर में रखना चाहिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं formula milk की storage से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स दूर करने जा रही हूँ। वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको formula milk रीहीट कैसे करना है। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि formula milk हमें अपने बच्चे को एक बार में कितना देना चाहिए और एक दिन में कितनी बार देना चाहिए, तो इस टॉपिक से रिलेटेड एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वीडियो के अंत में आपके और आपके Baby के लिए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट bonus tips भी हैं, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि प्रिपेयर्ड formula milk को हम रूम टेम्परेचर पे कितनी देर तक रख सकते हैं। तो दोस्तों, फार्मूला प्रिपेयर करने के बाद आप उसे रूम टेम्परेचर पे दो घंटे तक रख सकते हैं, लेकिन आपको एक बात का ध्यान देना है कि अगर आपकी सराउंडिंग का टेम्परेचर 32 डिग्री या उससे ज्यादा है तो उस केस में आप formula milk को सिर्फ एक घंटे तक ही रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ज्यादा तापमान होने के कारण formula milk जल्दी खराब होता है और उसमें बैक्टीरिया भी जल्दी ग्रो करने लगते हैं। तो आप हमेशा टेम्परेचर का ध्यान रखिए। और एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप formula milk रूम टेम्परेचर पे रखें तो उसे कुछ ऐसी जगह पे रखें जहां पे ठंडक हो और वहां डायरेक्ट सनलाइट ना आए। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं कि प्रिपेयर्ड formula milk को हम refrigerator में कितनी देर तक रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप उसे 24 घंटे तक refrigerator में रख सकते हो। आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहला कि जब भी आप बॉटल को फ्रिज में रखो, आप उसके कैप को अच्छे से बंद कर दो ताकि हमारा मिल्क कंटामिनेट ना हो। दूसरा, जब भी आप बॉटल को फ्रिज में रख रहे हैं तो उसे पीछे की तरफ रखिए जहां का टेम्परेचर कंसिस्टेंट रहता है, क्योंकि जब हम फ्रिज को बार-बार खोलते बंद करते हैं और आप उसे अगर बॉटल को डोर के पास रखेंगे तो वहां पे टेम्परेचर वेरिएशन आ जाता है और उस वजह से भी हमारा मिल्क खराब हो सकता है। इसलिए हमेशा जब भी हम formula milk refrigerator में रखें तो उसे पीछे की साइड ही रखें। चलिए अब बात करते हैं कि प्रिपेयर्ड formula milk को फ्रीज कैसे करना है।
हाँ तो वापस करो वापस करना मतलब।
तो दोस्तों, रूटीन इस्तेमाल के लिए formula milk को फ्रीज करना रिकमेंडेड नहीं है। लंबे समय तक formula milk को फ्रीज करने की वजह से उसका टेक्सचर बदल सकता है, साथ ही साथ उसमें न्यूट्रिएंट्स का भी लॉस हो सकता है जो हमारे Baby के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। उससे बेटर ऑप्शन ये होगा कि आप पानी गर्म करके उसे लूक वार्म करके एक बॉटल में स्टोर कर लें और साथ ही साथ पाउडर्ड formula milk अलग से रखें और जब भी आपको ज़रूरत हो उसे फ्रेश ही बनाएं। बट अगर किसी कारणवश आपको formula milk फ्रीज करना ज़रूरी है तो आप प्लीज़ अपने पीडियाट्रिशियन से एक बार कंसल्ट कर लें।
करना दोबारा दोबारा से करना।
तो चलिए आप डिस्कस करते हैं कि अगर Baby ने मिल्क ले लिया है तो उस केस में उसे रूम टेम्परेचर में हम कितनी देर तक रख सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर Baby ऑलरेडी मिल्क ले चुका है और उसने पूरा खत्म नहीं किया है तो आप 10-15 मिनट तक वेट करिए और उसके बाद उसे Baby को एक बार फिर से ऑफर करिए। अगर Baby मिल्क ले लेता है तो तो बेस्ट है। अगर उसने 15 मिनट बाद भी मिल्क कंज्यूम नहीं किया है तो आपको उस मिल्क को डिस्कार्ड करना है। ऐसा इसलिए क्योंकि उस मिल्क में बैक्टीरिया बहुत जल्दी ग्रो होते हैं और उसकी वजह से हमारे Baby की सेहत खराब हो सकती है और ऐसा रिस्क हमें बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट बात मैं और बताना चाहूँगी कि जब भी आप formula milk प्रिपेयर कर रहे हैं, आप हमेशा उसका टेम्परेचर चेक कर लीजिए। इसके लिए मैं आपको बैक हैंड टेस्ट रिकमेंड करूँगी। आप अपनी रिस्ट पे दो तीन बूंदे मिल्क की डाल के देखिए कि उसका टेम्परेचर सही है या नहीं। अगर आपको थोड़ा भी अनकंफर्टेबल लग रहा है तो वो टेम्परेचर हमारे Baby को देने के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। उस केस में आप अपने formula milk को थोड़ा सा ठंडा कर सकते हैं। तो चलिए आप बात करते हैं कि प्रिपेयर्ड formula milk को हम गैस स्टोव पे कैसे गर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कभी भी formula milk को डायरेक्टली गैस पे गर्म नहीं करना है। आपको हमेशा एक सॉस पैन में पानी गर्म कर लेना है और उसके बाद आपने जिस बॉटल में मिल्क रखा है उस बॉटल को सॉस पैन में डाल दीजिए और उसे थोड़ी थोड़ी देर पे चेक करिए कि उसका टेम्परेचर रूम टेम्परेचर से हल्का सा ज़्यादा हुआ कि नहीं। जैसे ही मिल्क का टेम्परेचर रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, आप अपनी बॉटल निकाल लीजिए और अपने Baby को मिल्क ऑफर करिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि प्रिपेयर्ड formula milk को माइक्रोवेव में कैसे गर्म करना है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि माइक्रोवेव में खाना अनइवन गर्म होता है। कुछ जगह खाना ज़्यादा गर्म हो जाता है जिसे हम हॉट स्पॉट्स कहते हैं और कई जगह ठंडी रहती है। अगर हम मिल्क को इस तरह गर्म करेंगे तो हमारे Baby का मुंह जल सकता है, साथ ही साथ मिल्क की न्यूट्रिशन वैल्यू भी कम हो सकती है। इसलिए आपको अगर माइक्रोवेव में formula milk गर्म करना है तो आपको कुछ बातों का बहुत ध्यान रखना है। सबसे पहला कि आप जिस बॉटल को यूज कर रहे हैं वो माइक्रोवेव सेफ बॉटल होनी चाहिए। दूसरा कि आप जब भी formula milk को गर्म करें आप उसे छोटे-छोटे इंटरवल्स में गर्म करें, जैसे 10-10 सेकंड के गैप पे। आजकल कई माइक्रोवेव्स में पावर कम करने का ऑप्शन भी आता है ताकि खाना धीरे-धीरे गर्म हो। आप ये ऑप्शन भी ट्राई कर सकते हैं। एक बार जब आपने formula milk गर्म कर लिया है तो आप उसे साइडवेज जेंटली शेक कर ले ताकि कहीं पे भी हॉट स्पॉट्स ना बने हो और हमारा मिल्क भी इवनली गर्म हो। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको मिल्क का टेम्परेचर चेक करना है जब भी आप उसे अपने Baby को ऑफर कर रहे हो। एक सवाल जो हमारे दिमाग में आता है कि हम formula milk को नॉर्मल मिल्क की तरह बॉईल क्यों नहीं कर सकते? तो दोस्तों, हमें formula milk को कभी भी उबालना नहीं चाहिए। ओवर हीटिंग की वजह से उसके सारे न्यूट्रिएंट्स नष्ट हो जाते हैं और वो हमारे Baby को देने के लिए सेफ नहीं होता। तो कभी भी formula milk को बॉईल नहीं करना है।
चलिए अब ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि पाउडर्ड formula milk जो हम बाजार से लाते हैं उसे हमें कैसे स्टोर करना है। तो सबसे पहले बात करेंगे अनओपेंड पैक की। दोस्तों, जो डब्बा आप मार्केट से खरीद के लाए हैं, अगर अभी तक आपने उसे खोला नहीं है तो आप उसे आराम से रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं। बट आपको एक बात का ध्यान रखना है कि उस पैकेट को आप एक्सट्रीम टेम्परेचर्स की जगह पे ना रखें, जैसे कि फ्रिज में या गैस के पास। जो फार्मूला पाउडर आप मार्केट से लाए हैं, अगर आपने उसे खोल लिया है तो आप सबसे पहले तो उसे एक एयर टाइट कंटेनर में शिफ्ट कर लें और उसे एक महीने के अंदर कंज्यूम भी कर लें। आप पैक पे लिखी यूज बाय डेट भी चेक कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कुछ bonus tips की। तो सबसे पहली bonus टिप ये है, formula milk का सही तापमान 37 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, जो कि ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर भी होता है। तो हमेशा कभी भी अपने Baby को मिल्क ऑफर करने से पहले आप रिस्ट पे 2-3 बूंदे मिल्क की डाल के चेक कर लें और अगर आपको उसका टेम्परेचर अपने बॉडी टेम्परेचर जितना लग रहा है तो आपके Baby को देने के लिए वो टेम्परेचर परफेक्ट है। दोस्तों, अगर आपके मन में कभी भी डाउट हो कि ये जो formula milk मैंने प्रिपेयर किया था इसे मैं अपने Baby को अब दूं या ना दूं, तो उस केस में आप हमेशा उसे डिस्कार्ड कर दीजिए, क्योंकि हमारे बच्चे की हेल्थ से ज़्यादा बड़ी प्रायोरिटी हमारे लिए कुछ नहीं है। Formula milk आप जब भी फ्रिज में रख रहे हैं तो उसमें एक स्टिकर लगा के डेट और टाइम मेंशन कर दीजिए, ताकि आप कंफ्यूज ना हो और आप उसे ट्रैक कर पाएँ। दोस्तों, मैं अपने चैनल पे parenting और Child Care videos regular basis पे बनाती रहती हूँ, so please subscribe to my channel and make your parenting journey more enjoyable. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आपको ये वाला वीडियो भी पसंद आएगा। Thank you so much for watching. Bye bye.